हेलो फ्रेंड्स आज की हमारी रेसिपी है मिर्च का अचार वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें सबसे पहले हमें हरी मिर्च को दो लेना होगा उसके बाद एक साफ कप्रा लेकि उसको अच्छे से सुखा लीजिए ताकि इसमें पानी ना रहे पानी रहने से हमारी अचार जो है वो खराब हो सकता है अभी हमने मिर्च को वो दो टुकरो में काट लेना है देख लीजिए हमने सबी मिर्चों को दो टुकरे में काट लिया ताकि इसमें हमारा मसाला जो है वो अंदर तक जा सके अब अचार का मसाला बनाने के लिए हमें चाहिए नमक, सौफ, अजवाय, राइस सीड्स अब हमने राइस सीड्स और सौफ को कूट लेना है कूट के एक फाइन पाउडर बना लेना है देख लिजे इस तरह से उसके बाद अब हमने एक एक करके सभी मसालों को अब मिर्च में डाल देना है और उसमें कूटी हुई सौफ और सर्सों के बीच भी डाल देना है अब हमें एक फ्राइंग पैन लेंगे उसमें सर्सों का तेल डालेंगे और उसको अच्छे से गरम करेंगे तेल हमारा गरम हो चुका है इसको अपनी मिर्च पे फैला दीजिए और अब हमें इस सभी को अच्छे से इसको मिला लेना होगा देखिए हमने इसको अच्छे से मिला लिया हुआ है मसाले जो है मिर्च की अंदर तक चले गए है और अब हम इन मिर्च को एक जार लेके उसमें डाल देंगे अब ही हमने ये सारे मिर्च जो है अपने जार में डाल दिया है अब इसको अच्छे से बंद करके इसको दो तीन दिन के लिए आप इसको तूप लगा दे तो लीजिए आपका मिर्च का अचार तयार है